सो गाइज आज का कमेंट है इंदर भाई का और उनका कहना यह है कि भाई 5core 1500 वाट पर बनाओ। सो वीडियो में जो है सिंगल चैनल पावर एम्पलीफायर के वीडियो में इन्होंने जो है कमेंट किया था कि 5core 1500 वाट पर वीडियो बनाओ। तो यहाँ पर चलिए बात कर लेते हैं आज के वीडियो के टॉपिक में 5core 1500 watt booster amplifier के बारे में कि इसका प्राइस कितना होगा अप्रॉक्स। यहाँ पर प्राइस बताने वाला हूँ कि आपको मार्केट में कितना में मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ इस एम्पलीफायर में आप कितना लोड डालेंगे, दो बेस यहाँ पर एक टॉप दो टॉप कैसे चलाएंगे, मतलब बेस कितना हम चला सकते हैं, एक बेस चला सकते हैं या फिर दो बेस। साथ ही साथ टॉप के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर कितने हज़ार वाट तक इसमें हम लोड डाल सकते हैं और यहाँ पर एम्पलीफायर में जो है कितना पावर हमें मिल जाता है मैक्सिमम। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर 5core 1500 watt booster amplifier के बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑल में सेट कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर फ्रंट में आप एम्पलीफायर देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर है। यहाँ पर आपको वॉल्यूम गेन आपको मिल जाते हैं बहुत सारे। तो आप जैसे भी साउंड आप यहाँ पर ऑपरेट कर सकते हैं, जैसे भी आपको साउंड सेट करना है, बेस मिड ट्रेबल आपका मतलब कि हाई का आप, आपको मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको इंडिकेटर लेवल भी मिल जाता है। सो काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर है। और हम बात करते हैं अब यहाँ पर कि इसमें क्या-क्या पावर हमें मिल जाता है स्पेसिफिकेशन। तो यहाँ पर पावर जो है इसमें 1500 वाट का एम्पलीफायर तो है ही, लेकिन यहाँ पर अगर मैक्सिमम पावर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर हम 2000 वाट तक इसमें लोड डाल सकते हैं, जो कि कोई दिक्कत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छे से आप चला सकते हैं 2000 वाट लोड तक। अब बात करते हैं यहाँ पर फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में। तो यहाँ पर 50 हर्ट्ज से लेकर के 18 किलो हर्ट्ज मतलब कि 18,000 हर्ट्ज तक यहाँ पर इसमें आप ऑपरेट कर सकते हैं। अब बात करते हैं आउटपुट के बारे में। तो यहाँ पर अगर आप आउटपुट यहाँ पर लेते हैं एम्पलीफायर से तो यहाँ पर आपको 2 ओम्स और 4 ओम्स का ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा और यहाँ पर 8 ओम्स का ऑप्शन नहीं मिलेगा। और यहाँ पर लाइन आउटपुट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर 70 वोल्ट एंड 100 वोल्ट का लाइन आउटपुट आपको मिल जाता है। एम्पलीफायर के बारे में बात करते हैं कि यहाँ पर कितना वजन का एम्पलीफायर है, तो इसका वेट जो है 30 किलो 400 ग्राम का एम्पलीफायर है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। हैवी हम कह सकते हैं क्योंकि सिंगल चैनल पावर एम्पलीफायर जो है 30 किलो का बहुत बड़ा मतलब कह सकते हैं कि वजन ही है। तो यहाँ पर 5core का जो 1500 वाट का एम्पलीफायर है, एम्पलीफायर है तो यहाँ पर हम बात करेंगे इसमें लोड कैलकुलेशन के ऊपर कि यहाँ पर हम दो बेस या फिर टॉप कि कैसे चला सकते हैं। तो पहले हम बात करते हैं बेस से ऊपर। अगर आप एक बेस चलाते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँ इस एम्पलीफायर में आप एक बेस नहीं चला सकते हैं 8 ओम्स वाले। अगर आपके पास 4 ओम्स वाले स्पीकर है तो एक बेस आप चला सकते हैं इसमें एक हज़ार से 1000 वाट तक या फिर 1200 या फिर 1500 वाट का भी चला सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बेस के लिए उतना काफ़ी अच्छा नहीं होने वाला है आपके लिए। आप यहाँ पर बेस, टॉप के लिए काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं।
सो, यहाँ पर बात करते हैं दो बेस के ऊपर। तो अगर आप दो बेस चलाना चाहते हैं इस Amplifire में तो दो बेस आप चला सकते हैं, जो कि एट ओम्स वाले दो स्पीकर रहेंगे। यहाँ पर एट ओम्स वाले दो स्पीकर आप चला सकते हैं। इसमें आठ सौ वाट के दो बेस जो कि काफ़ी अच्छे काफ़ी अच्छा यहाँ पर आप इसमें ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बेस को जो है सात आठ तक आपको खोल देना है और मिड और हाई को ज़ीरो में कर देना है तो काफ़ी अच्छा बेस आपको निकल जाएगा। उतना भी ज़्यादा बेस आपको मैं यहाँ पर नहीं बता सकता कि ये मतलब यहाँ पर छाती ही फाड़ देगा, उस टाइप से बेस नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ यहाँ पर काम चला सकते हैं इसमें अगर आप बेस चलाते हैं दो बेस तो। तो यहाँ पर आठ सौ वाट का दो बेस यूज़ करिए, काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको रिस्पॉन्स दे देगा। अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों कि इस Amplifire में टॉप हम कैसे चलाएंगे, कितने हज़ार वाट का चलाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप एक टॉप चलाते हैं तो यहाँ पर एक हज़ार वाट से लेकर के तेरह सौ वाट का यहाँ पर आप चला सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि हैवी से हैवी टॉप आपका जो होता है उस टाइप का आप हैवी टॉप चला सकते हैं तेरह सौ वाट वाला, जो कि काफ़ी अच्छा साउंड आपको मिल जाएगा। उससे भी अगर हैवी है तो भी चला सकते हैं, जैसे कि आठ सौ वाट का डुअल टॉप होता है उस टाइप का भी टॉप चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर दो टॉप अगर आप चलाते हैं तो यहाँ पर दो टॉप चलाते हैं तो यहाँ पर टोम स्लॉट बन जाता है। और यहाँ पर अगर हम दो टॉप चलाते हैं तो इसमें आप नौ सौ वाट का दो टॉप चलाइए, जो कि काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिल जाएगा। एक हज़ार वाट का भी चला सकते हैं, लेकिन यहाँ पर दो टॉप दो चलाइए, जैसे कि 400 प्लस 400 प्लस 100 वाट का एच एफ या फिर 80 वाट का एच एफ रखिए एक टॉप में, और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिल जाएगा और काफ़ी अच्छा भी साउंड आपको दे देगा Amplifire निकाल के, और Amplifire हीट भी नहीं होगा। तो काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पर 900 वाट का हम दो टॉप इसमें चला सकते हैं। अब बात रहती है कि यहाँ पर 5 कोर जो 1500 वाट का बूस्टर Amplifire है, इसका प्राइस कितना होगा अप्रॉक्स। तो यहाँ पर मैं आपको एक अनुमान बता देता हूँ, एक आइडिया बता देता हूँ। मार्केट में हो सकता है एक एक दो हज़ार के आसपास जो है कम ज़्यादा हो सकता है। तो यहाँ पर इसका प्राइस है लगभग साढ़े सोलह हज़ार के आसपास, सत्रह हज़ार भी पड़ सकता है, पाँच सौ या फिर एक हज़ार डेढ़ हज़ार के आसपास जो है ऊपर नीचे हो सकता है। सभी मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं, तो वो आपको भी पता होगा। तो यहाँ पर प्राइस अप्रोक्स सत्रह के आप मान के चलिए। और अगर आप यहाँ पर टॉप के लिए Amplifire लेते हैं तो जैसा मैंने आपको बताया उस टाइप से आप लोड डालिए, काफ़ी अच्छा आपको साउंड मिल जाएगा। तो I hope दोस्तों वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल में अगर अभी तक नया है तो नीचे जाके लाल रंग का बटन है उसको सब्सक्राइब करिए, पास में आएगा आइकन मतलब बेल आइकन आएगा, उसको दबा करके ऑल में सेट कर लीजिए। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा इस चैनल में तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। और कमेंट जरूर करिएगा वीडियो कैसा लगा, वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।